वेलकम बैक दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने जिस मूवी का जिक्र किया था वो मूवी यही है और इस मूवी का नाम है पुरुकुप्रसिद्धा पैयन जिसका मतलब है एक बदनाम नोजवान और एक मल्यालम मूवी है जो 2018 में रिलीज हुई थी तो चले बिना टेमिश के लेट्स स्टार्ट और उस से पहले अगर आप मेंचान पर नए है तो अपना प्यार दिखाईए अगर पुरा ने है तो और प्यार लुटाईए तो मूवी की शुराथ हुदी है इन्दा येर आफ 2015 जून और इस माहुल को देखके हमें ऐसा लगता ह है कि यहां पर शादी हो रही है अफको शादी का महुल है तो आमीज भी होगा तो कुछ लोग एक भैंस को काड़ने का काम करने लगते है लेकिन तबी इसके पगल वाली जो भैंस होती है वो भैंस इस चीज़ को देख लेती है और यह बैफिलो घबरा जाती है और अपने रस्तियां तोड़ते हुए वहां से भागने लगती है सारे लोग उसकी फीचे लग जाते है उसे पकड़ने के लिए और उसी वक्त हमारे हीरो की एंडरी होती है और इसका नाम है अजय तो खैर इस तरह से अजय और उस भैंस के बीचे काफी सारी हाथा पाई होती है तो फ बात ये है कि आजय बहुती भोला बंदा होता है और जब रात का वक्त आता है तो सारे गल से दुलहन के पास जाकर सेलफी लेने लगते है और तब युसे वक्त वहां पर आजय आता है और अच्छूलिय आजय उमा नाम की एक लड़की को बहुत पसंद करता है तो आजय धीर पास आता है इडली लेने के लिए अब आजय के बार में बात करें तो आजय का इस दुनिया में कोई भी नहीं है एक अनाध है लेकिन चामुन डेश्वरी आजय को अपने बेटी की तरह देख रही होती है उसे बहुत प्यार करती है और आजय उन इडली को लेकर अपने होता है अश्रफ और उसी होटल के रसोडे में एक लड़की काम करती रहती है और इसका नाम है जलजा और आजय ने कल जो कान किया था शादी में मतलब उसने उमा का हाथ पकड़ा था वो सारे लोगों को पता चल चुका है और यह सारे चीज़ बोलने वाली जलजा ही थी औ है तुमने सच में उमा का हाथ पकड़ा और इवन दो चामुड़िश्वरी भी अजय से यही सावाद किया था तो इन सारे लोगों के सावाद सुनने के बाद बैचारा अजय शर्मिंदा हो जाता है खैर थोड़ी देर बाद चामुड़िश्वरी अश्रफ के होटल आती है अपना हिसाब कताब लेने के Mittelie मतलब पैसे वगरा लेने के लिए और चामुड़िश्वरी अजय से ही यही दिए है कि तुमको एक महिना रिश्ठ है मैं एक महिने के लिए दूसरे गाउं जा रही हूँ और जब चामुड़िश्वरी अपने घर जा रही होती है तो रास्त अपने पती भासकर को उठाती है इस तरह से इदर उदर की लोग जब चामुन डिश्वरी के घर जाते हैं तो वहां पर चामुन डिश्वरी घायल होती है इसे देख के ऐसा लगता हो कोई इसे मार के चला गया भासकर उसका एक और पड़ोसी इदर उदर चार मारते है लेकिन पर अश्रफ को ये बात पता चलती है कि चामुन डिश्वरी को किसी ने मार दिया और आफकोस ये बात अजएबी सुन लेता है ये सुनने के बाद बेचारे अजए का दिल तूट जाता है और यहां पर हास्पिडल में जब चामुन डिश्वरी का ट्रीट्मेंट हो रहा हो तो इन सारे चीज़ों को पुलिस अपने कस्टेडी में ले लेती है। उसके बाद पुलिस एक के बाद एक चामुन डिश्वेरी के बारे में पुछने लगते है। और जब आजय यही सवाल चामुन डिश्वेरी से किया था तो चामुन डिश्वेरी बहुत गुस्सा हो गई और आजय पर भड़कने लगी और उसे अपने घर से बाहर जाने के लिए कहती है। यह सुनने के बाद आजय का दिल टूट जाता है और बेचारा मायूस होकर वहां इस तरह से धीरे-धीरे करते हुए इन दोनों में मा बेटे का रिष्टा बन चुका था और चामुन डिश्वेरी अजय से बहुत बात है किया करती थी लेकिन जब कभी पी चामुन डिश्वेरी अपने गां के बार में बात करती तो वह मायूस हो जाती थी लगता था प्यार के बारे में बताने लगती है कि ये किसी से प्यार किया करती थी लेकिन इसका प्यार इसे नहीं मिला ऊसी तरह चामुनिश्वरी अजाय को एक छोटा सा मैसेज देने लगती है कि आजाय अगर तुम चामुंडेश्वरी ही थी जो आजे से बहुत प्यार किया करती थी लेकिन आज इसके साथ वो भी नहीं है तो आजे चामुंडेश्वरी को याद करते हुए चामुंडेश्वरी के घर जाता है और अपनी पुराने यादों को अपनी माँ को याद करने लगता है खर इस तरह स कि जल से जल चामुंडेश्वरी की केस को CBI को सोब दिया जाए We want justice खर उसके बाद यह और बंदे का interaction होता है और इसका नाम है सुमन और यह बंदा CBI Department से है और फिलहाल चामुंडेश्वरी का केस सीबाई के हाथ में चला गया उसके बाद सुमन जो लोग धरना कर रहे होते हैं उनके पास आता है और उन लोगों को बताने लगता है कि आप लोग फिकर मत कीजिए अब चामुंडेश्वरी का केस हमारे हाथ में आ चुका है लेकिन इसके बावजुद भी उस धरने में एक लड़की होती है वो लड़की सुमन को वाउन करने लगती है अगर आप लोगों ने भी चामुंडेश्वरी के कातिल को नहीं पकड़ा तो हम इससे भी उपर जाएंगे खर इसके बाद सीबेश्वरी कावी सारे लोगों को अपने पास बलाती है चामुंडेश्वरी के बारे में पूछने लगते है और इसी दर्मियान में भासकर को भी बलाये जाता है भासकर चामुंडेश्वरी का पड़ुसी और सुमन इस बंदे के सामने शुराब की बोटल रख देता है और भासकर शुराब पिके आजए और चामुंडेश्वरी के बारे में अनाप शुनाप बखने लगता है क्या उन दोरों के बीच पता नहीं क्या रिलेशन्शिप है हर हमेशा आजए चामुंडेश्वी का घर में ही रहता है इस तरह से भासकर एक छोड़ी सी आग लगा देता है तो सीबे आफिसेस उसी तरह से आजए को अपने पास बलाते है उससे सवाल करने लगते है हमने सुना है कि तुमारे और चामुंडेश्वी के दर्मियान ना जाय संबन थे क्या ये सही है ये सुनने के बाद अजए को बहुत गुस्ता आता है और उची आवाज में सुमन से कहने लगता है नहीं सर वो मेरी मा जैसी है और अजए उसी तरह से एक दिन का इंजर्ण बताने लगता है कि एक दिन चामुंड रिश्वरी अजए को लेकर किसी टेंपल गई थी वहाँ पर चामुंड रिश्वरी ने किसी बंदे से मुलाकात की थी तो इस तरह से जब कभी भी चामन डिश्वरी को काम होता तो वो अजे को बला ले जाती खर इस तरह से और कुछ बातें पूछने के बाद अजे को वहां से भेज दिया जाता है और जब बैचारा अजे अकेला होता है तो इसके पास जलजा आती है और इसे होसना देने लगती है कि तुम फिकर मत करो मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हें कुछ भी नहीं होगा इस तरह से कहते हुए जलजा अजे को हग करती है उसे किस करती है अपना प्यार जताती है कब जाके अजे को थोड़ी बहुत तसली होती है हाँ इस दुम्हें मेरा भी कोई है मुझे प्यार करने वाला खर दूसरे दिन ने एक और फिसर सुमन के पास आता है और वो अजे के बार में बताने लगता है कि अजे का इस दुम्हें कोई नहीं है वो एक अनाद है और कुछ दिनों पहले अजे ने किसी बंदे को चाखू से हमला किया था लेकिन कोई भी शक्स इसके उपर कम्डेंट नहीं किया सर हम जिस बंदे को ढूंड रहे हैं वो बंदा यही है ये सुनने के बाद सुमन एक नया प्लैन बनाता है खर उसके बाद सुमन एक बंदे को पुलिस टेशन बलाता है और इसका नाम है समीर और सुमन को ये बात पता चली थी कि समीर ड्रक्स का बिजनेस करता है और समीर से कहने लगता है अगर तुम इस मामले से बचना चाहते हो तो जो मैं कह रहा हूँ उसी तरह तुम अपना बयान दो तो समीर उसी तरह से एक बयान देता है उसके बाद सी बीए वाले ताजुदीन नाम के एक बंदे के पास जाते है उससे पूछताश करने लगते है पुलिस वाले जाने के बाद अजय ताजुदीन के पास आता है मतलब ताजुद्दिन का हावचार पूछने के लिए तो ताजुद्दिन अजे को देखके अजे से कहने लगता है अरे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो क्या तुम्हें पता है पुलिस तुम्हें ढून रही है तुम्हें एक काम करो, तुम इस सिटी से कही दूर चले जाओ, मैं जाने का इंतजाम करता हूँ, कल सुबह तुम मच्छी मार्केट में मेरा इंतजार करना, मैं तुम्हें वही पर मिलूंगा तो अजे उसी तरह से जलजा को अपने बार में बताने लगता है, कि वो कल सुबह दूसरे गाओं जा रहा है, और वो जलजा को भी बुलाता है, लेकिन जलजा अजे से कहने लगती है, मैं आओंगी, लेकिन अभी नहीं, पहले तुम वहाँ पर जाके अपना काम ढूंडो, औ हम हसी खुशी अपनी जिंदगी वहाँ पर गुजार लेंगे, तो दूसरे दिन अजे मच्छी मार्केट जाता है, वहाँ पर थोड़ा बहुत काम करने लगता है, और तब ही वहाँ पर अजे के फ्रेंड्स आते हैं, और अजे को घेर लेते हैं, और उसे कहने लगता है, क् लेकिन अजे अपने फ्रेंड्स को बताने लगता है, कि मैं कहीं पर भागने वाला नहीं हूँ, प्लीस मेरे हाँ छोड़ो, और देखते ही देखते हैं, तब ही वहाँ पर ताजुदिन भी आता है, और ताजुदिन भी अजे से यही बात कहने लगता है, कि तुम नहीं चा पर चुपाया तुमने चामण डिश्वरी को पैसों के लिए ही मारा था ना लेकिन बेचारा आजय सुमन को समझाने लगता है कि मैं उस रात चामण डिश्वरी के घर नहीं गया था मैं भला वहां पर चोरी क्यूं करूंगा लेकिन पुलिस वाले आजय की एक भी बात नहीं स इसको जगा देता और दूसरे दिन सुबह पोलिस इसको उल्टा लटका देती है इस तरह से से एक्षा को बहूत देर तक टौर्चर करते रहती तो दूसरे दिन सुबह न्यूस चानल में यह न्यूस चनले लगती है कि अजय ở वहां पर चोरी के एरादे या था और जब अजे के दोस्ता अजमल का नाम सुनते है तो ये लोग शौक में रहे जाते हैं ये क्या अजे का दूसरा नाम अजमल है उसके बाद सुमन अश्रफ के पास आता है और अश्रफ को उसके बाप के बारे में याद दिलाने लगता है कि कई सालों पहले अश्रफ के फाद को रिहा कर दिया और पुराने बातें याद दिलाते हुए सुमन अश्रफ से कहने लगता है अब बताओ क्या तुम मुझरम का साथ दोगे या तो फिर तुम भी इस केस में फस होगे मतलब इस तरह से सुमन सारे लोगो मैनिपलेट करते रहता है और वो भी अजय के खिलाफ है दूसरे दिन सुमन अजय को किसी जगा पर लाता है किसी लेक के पास और उसे पूछने लगता है बताओ तुमने उस चाखु को कहां पे फेका तो अजय अपना हाथ पॉइंट होड़ करते हुए एक लेक की तरफ अपने ही उंगली दिखाता है थोड़ी देर बाद एक चाम निश्वरी का कतल किया उसके बाद सुमन अजय को उसकी रूम ले जाता है जहां पर वो एक अलमारी ओपन करने के लिए कहता है और उस अलमारी में एक कवर होता है और उस कवर में एक टीशेट और एक पर्स होता है और ये पर्स चाम निश्वरी का था मतलब सुमन और उसकी टीम जानभूच के आजे को इस केस में फसा रही है। खर उसके बाद सुमन और उसकी टीम आजे को जेल लाते हैं और जेल में भेजते हुए उसे कहने लगते हैं अब तुम्हारी सारी जिन्दगी यही पर गुजरने वाली है। लेकिन आजेल के अंदर जाते हैं सुमन से कहने लगता है कि मेरे जैसे मासुमों के लिए उपर वाला जरूर कोई ना कोई शक्स को भेजेगा। उसके बाद एक बंदी का इंडरेक्शन होता है और उसका नाम है हरिता और एक लॉयर है जो रिसेंटली अपनी डिगरी हाऊसिल करके रेगुलर्ली कोट आती रहती है ताकि हरिता को कोई ना कोई केस इसे मिल जाए और उसी दिन आजे की केस की भी सुनवाई होती है और सुनने के बाद जज इस केस को कुछ जिनों बाद स्थकन कर देता है और जैल में अजे का एक साथी अजे से कहने लगता है कि तुम जज साब को एक लेटर लिखो कि तुमें पॉलिग्राफ टेस्ट करवाए और उससे ये बात पता चल जाएगा कि तुम काथिल नहीं हो और तुम्हारे लिए कोई लॉयर अपॉइंट करूं ये सुनने के बाद बेचारा आजे कुछ भी नहीं करता वो बस हाठ जोडने लगता है और वो जजज समढ़ लेता है और हरीता को एक केस अपॉइंट करता है लेकिन ये तो एक मडर केस है और हरीता का ये पहला केस होगा तो हरीता घबराने लगती है और जजज सहाब को मना करने लगती है लेकिन जजज हरीता को समझाने लगता है कि सच क्या है जूट क्या है हमें बिल्कुल भी पता नहीं है लॉयर्स का काम होता है सबुतों को ध्यान में रखते हुए लड़ना तुम बस वो काम करो खर किसी मान लेती है और हरीता चांप अंडश्वरी की केस की फाइल अपने घर ले जा कर उस केस को स्टाड़ी करने लगती है जहां पर ये स्टेट्मेंट होता है कि उस दिन जब चांप अपडने केraw जो रही थी तो आजे चोरी चुपके चांफ अंडश्वरी के घर आया और उसके पिलों से पैसे चुराने लगा लेकिन तब ही चामन डिश्वरी की आँख खुल गई और वो अजे को रोकने ही कोश्च की लेकिन इसी हाथ अपाई की दौरान अजे ने चामन डिश्वरी को एक चाखू से बहुत बुरी तरह से खतल कर दिया मतलब इस तरह से CBA ने ये स्टे कीजिए खर भरत हरिता को क्रिकेट का एक्जामबल देते हुए उसका हौसला बढ़ाने लगता है तो वहां से हरिता अजे के पास आती है और उस वक्त अजे एक हॉस्पिटल में होता है और वो जखमी होता है और अजे को अपना इंडरेक्शन बताते हुए अजे से कहने ल लगे और उसी तरह आजे को बहुत बुरी तरह से मारा पीटा भी खर उसका बात हरिता अजे से पुशन लगती है अगर तुमने चामन डिश्वरी की हत्या नहीं की तो तुमारे रूम में वो पर्स और वो चाहु कहां से आई तो बैचार आजे रोते हुए हरिता से कहने ल था कि तुम इस चाहु को उस लेक में फेक दो और तुम उस जगा को याद रखो बैचारा आजे उसी तरह से उस चाहु को लेक में फेक दिया और दूसरे दिन सीबे वाले उसे वहां पर लाए थे और सबूत मिलने का नाटक किया उसके बात हरिता आजे से एक और सवाल से ये सवाल भी पूचा क्या तुमने ही इंद्रा गांधी को मारा तो मेरा आंसर हां ही निकलेगा इस तरह से भोती बेरहमी से उन लोगों ने मुझे टॉक्चर किया इसको बात हरिता भारत के पास आती है और जो कुछ अजे ने कहा वो सारसर कुछ भरत को बताने लगती है ये सुनने के बाद भरत हरिता को एक छोटा सा अडवाईस देने लगता है सुनो हरिता एक बात याद रखो जो कुछ भी CBA टीम ने स्टेटमेंट में लिखा वो सही मानना हमारी बेवकूफी है लॉयर का काम नहीं होता है कि लॉयर अपने तरिखे से सबुतों को ढूंडे और उन सबुतों को सामने रखते हुए एक स्टोरी बनाए और उन सबुतों को और इस स्टोरी को धीरे धीरे करते हुए वो कोट में पेश करें यही असली लॉयर की निशानी होती है खर इस तरफ जलजा अजे के पास आती है अजे से मिलने के लिए और आते आते जलजा खरद आजे जलिजा से यही केहने लगताए है कि मैंने चामुण निश्वरी का कतने ही किया तो जलिजा कहती है जलिजा किहती है अज्य को और अजएखे के घिर जया किक्रांब और इसके अपर झाला किया तो परद रेकम कितिते अजे के पास जाती है और इस बार हरीता चामणिश्वरी के बारे में सवाल पूछन लगती है क्या तुम्हें किसी पर शक है क्या चामणिश्वरी का कोई एनिमी है ये सुनने के बाद अजे उस दिन का वाखिया सुनाने लगता है जब चामणिश्वरी ने अजे को अपने सा से बात कर रही थी और मामला क्या है हाँ मुझे एक बात जरूर याद है कि जिस नमर को चामर निश्वरी ने कहा था फोन करने के लिए मुझे अभी भी वो नमर याद है ये सुनने के बाद हरीता उस नमर को बोलने के लिए कहती है अजे उसी तरह से हरीता को वो नमर बताने लगता है और हरीता जाते आते आजे से ये सवाल करने लगती है कि आजे तुमको अजमल नाम कैसे पड़ा तो आजे कहने लगता है मुझे ऐसा नाम ही नहीं है और किसी ने भी मुझे उस नाम से बुलाया तक नहीं खर इसके बाद एक और बनने का इंडरेक्शन होता है और इ इंसल्ट करने लगता है जिसकी वेशे बैचारी हरीता रोने का फेस तक बना देती है और जब कोट में सुन्माई होती है तो पहले संतोष भासकर को कड़ड़े में बुलाता है और उसे बताने लगता है बताओ भासकर तुमने अपने आँखों से उस रात क्या देखा तो भा आजे मुझे देखते ही वहां से भागने लगा खर भासकर का बयान सुनने के बाद जज्ज हरीता से पुछन लगता है क्या तुम इस बन्दे से कोई सवाल करना चाती हो तो हरीता कहती है नो सर आच्छली हरीता का ये पहला अर्गमेंट है और हरीता नर्वस में रहती है उ उसे पुछन लगता है तुम जज्ज साहब को बताओ उस राद तुमने क्या देखा तो आच्छली उस राद जब वो बंदा अपने आटों से कही पर जा रहा था तो इसका आटों आचानक से स्टाप हो गया तो उसी रासे से आजे अपने कांदे पर सीडी लेकर वहां से ज आदर घुसा खर उसके बाद आजे के बेश्ट फ्रेंड को बिला जाता है उसका नाम है दिनेश और संतोष दिनेश को मैनिपलेट करते हुए काफी सारे सवाल करने लगता है जहां पर अचानक से दिनेश जूट कहने लगता है और जिस दिन चामणश्वेरी का कतल हुआ थ उस दिन आजे अपने होटल में नहीं था इस तरह से संतोष काफी सारे लोगों को कट घड़े में बुलाता है उनसे सवाल करने लगता है और सारे लोगों का एक ही जवाब होता है कि आजे को चोरी करने की आदत थी वो जब जब चोटे मुटे चीज़ें चुराता था और सारे गवाहों के बाद हरीता अश्रफ से क्रॉस एक्जामिन करने के लिए रिडी हो जाती है और उसे कहने लगती है देखा अश्रफ सी बिय की स्टेटमेंट में ऐसा लिखा हुआ था कि पहले आजे ने तुमारे होटल से बाहर गया वो चामुनश्वर के घर गया वहाँ चामुनश्वर का कतल किया और उस चाकू को किसी लेक में फेक कर अपने कपड़े बदल कर फिर से वो तुमारे होटल आया जब तुमको चामुनश्वर की बात पता चली थी उस वक्त क्या अजे फ्रेश था या तो फिर जो काम करने की हालत थी उस हालत में था ये सबाद तो अजे अपने माँ से मुलाकात करता है आशुले अजे की ये माँ नहीं है अजे को किसी ने जर्म दे के कही पर छोड़ दिया था उसके बाद में एक सिश्टर अजे को पाला पोसा बढ़ा किया और वो सिश्टर यही है मतलब अजे की माँ भी अजे पर भरोसा नहीं करत यह सुनने के बाद बेचारा आजे दिनेश से कहने लगता है कोई ना यार छोड़ो अगर तुम भी इस केस में फस जाते तो तुमको भी सफर होना पड़ता अब देखो मैं खुद सफर हो रहा हूं तुम फिकर मत करो दूसरे दिन हरिता आजे के दिये हुए नमबर को लेकर टेली कम्यूनिकेशन आफिस जाती है उस नमर के बार में अता पता करने के लिए जब दूसरे दिन कोट में सुनवाई होती है तो हरिता एक डॉक्टर को कट घड़े में बुलाती है मतलब एक पोस्ट पार्टम करने वाली डॉक्टर होती है और हरिता इस चाहू को दिखा क कर उस डॉक्टर से पूशने लगती है क्या इस चाहू से वह जखम किया जा सकता है जो चामर निश्वरी के बौड़ी पर थे इस तरह से हरिता उस डॉक्टर से कुछ और सवाल कर रही होती है लेकिन तबी संदोश अपने सीट से खड़ा होता है और हरिता के सारे सवालों पर पानी फेड़ देता है मतलब संदोश उस डॉक्टर से एकित सवाल करके उसे वहां से भेज़ देता है इस तरह से चाहू को लेकर बहुत सारी आर्गमेंट चलने लगती है और जब आर्गमेंट खतम होता है तो हरिता बाहर आती है और जलजा हरिता से मुलाकात करने आगर फीस की कमी हो तो मैं आपको पे करूंगी दूसरे दिन हरिता इस पॉलिस वाले को कट घड़े में बुला दी है जो CBA से बहरे चामुर्णुश्वरी की केस को इन्वस्टिकेशन कर रहा था और हरिता चामुर्णुश्वरी के पर्स को दिखा कर उस पॉलिस वाले से कि जब आप चामुनिश्वरी के घर गए थे उसके घर की तराशी लेने के लिए क्या आपको ये पर्स वहां पर मिला था तो पुलिस वाला कहता है हाँ मिला था लेकिन जब CBA ने इस केस को इन्वेस्टिकेशन करना स्टार्ट किया तो यही पर्स आजय के अलमारी में कैसे प कहने लगती है यह है लोकल पॉलिस की रिपोर्ट जब साहब और इसमें इस पर्स का कोई जिक्री नहीं है जिसका मतलब है जब साब CBA ने जान बुच के अजय को फसा रहे है खर इसको बाद लंच में हरिता उमा की फेस्विक प्रोफाइल चकरने लगती है उमा आपको या ने ऐसा क्यों किया यह आपको लाश में पता चलेगा उसके बाद हरिता एक औरत की मदद से जो रैलवे डिपार्टर में काम करती है उस दिन की पैसेंजर लिष्ट मंगवाती है जिस दिन चामुन डेशवरी दूसरे गाउं जाने वाली थी मतलब हरिता यह जाना चाहती है कि उस दिन चामुन डेशवरी के साथ कोई और शक्स था या नहीं और इस तरह जेल में जब अज़े पाने ना रहा होता है तो इसके पास दो लोग आते हैं और इससे छेरखानी करने लगते हैं मतलब यह दोनों लोग अज़े की लूंगी निकाने की कोईश करते हैं अज़ पूछने लगती है कि आपको कब पता चला कि अज़े का दूसरा नाम अजमल है तो सुमन ज़स सहाब से कहने लगता है कि हमारे इंविस्टिकेशन के दोरान हमें अज़े का दूसरा नाम सामने आया जब हम अज़े के और उसका नाम अजमल ही था और सुमन उसके अगर नाम जवता अच्छा डाटने लगती है कि क्यूं तुम ने मुझसे जूट कहा कि तुम्हारा नाम अजमल नहीं है और अज़े फिर से ही कहने लगता है मुझे पता नहीं कि मेरा नाम वो कैसे पड़ा जब मैं छोटा बच्छा था तो एक बंदा मुझे उस औरफनेज Dus ठोड़ा था लेकिन उस और्फनेज में वो लोग मुझे अजमल कहकर नहीं बुलाते थे वहां के लोग मुझे कुछ दूसरे नाम से बुलाते थे और जल्द बाजी में आजे एक नाम कहने लगता है वो है अमो और तभी पुलिस आकर अजे को ले जाती है और यहां पर हमें यह बात पता चलती है कि हाँ अजे का दूसरा नाम अजमल था और वो भी और्फनेज में था खैर लंच के बाद हरीता इस बंदे को कट घड़े में बुलाती है यह बंदा वही है उस दिन लेक में से चाखु निकाला था आक्शुली यह बंदा फायर डिपार्टमेंट में काम करता है और एक दिन सुमन इस बंदे से कहा कि तुम दूसरे दिन लीव ले लो आफिस मच जाओ तुमको दूसरे दिन कही पर जाना है मतलब इस बंदे को अलड़ी पता था कि यह बंदा उस लेक में उतर के चाखु को निकालेगा और यही बात यह बंदा जच के सामने बताने लगता है उसके बाद हरिता एक फॉरंसिक बंदे को कट गड़े में बुलाती है एक्च्वली इसी बंदे ने उस चाखु का केमिकल एक्जामनेशन किया था और पुछताच की दोरान यह बंदा जच साब से कहने लगता है कि वो चाखु जंग खा चुकी थी जंग पानी की वज़े से लेकिन सीबे की रिपोर्ट में यह लिखा था कि वो चाखु तकरिबन एक साल तक पानी में रही हालांके मेरे हिसाब से वो बात गलत है उसके बाद हरिता उमा की वो प्रोफाइल पिक्चर को दिखाती है जहां पर इन दोनों के फीचे एक सीडी थी मतल से वो घर के अंदर एंटर हुआ और इस फोटे की मदद से हमें ये बात साफ पता चलती है कि वो सीडी हर हमेशा वही पर थी और दूसरे दिन हरिता इस केस की समरी प्रिपरेशन करके जच साहब की सामने पेश करने लगती है और जच साहब को चामुंडेश्वरी की फोन की लिश्ट दिखाने लगती है और इस लिश्ट में एक नमबर नया होता है मतलब जिस दिन चामुंडेश्वरी मरी थी उसी दिन उसी वक्त एक बंदा चामुंडेश्वरी के फोन को कॉल किया था और वो फोन एक पुलिस वाले ने पिक किया था और चामुंडेश्वरी को फ लेकिन इसी दर्मियान में ये कांड हो गया और उसी तरह हरिता जद सहाब को एक बैंगलूर का अडिशन दिखाने लगती है और इस न्यूस पेपर में परमेशवर की एक न्यूस होती है मतलब जब परमेशवर बैंगलूर गया था वो किसी लॉज में था और उसी लॉज में किसी ने परमेशवर राओ की भी इसी तरह से हत्या कर दी थी और आश्वली चामुंडेशवरी और परमेशवर ये दोनों एकी कैस्ट के नहीं थे और इसी की वज़े से इन दोनों की खांदानों में लड़ाई शुरू हुई और उस लड़ाई के दोरान चामुंडेशवरी के गाउ में काफी सारे हत्याएं हुई काफी सारे लोग मर भी गए और वो खांदानों वले चामुंडेशवरी को और उसी तरह परमेशवर को इदर उदर ढूंते रहे जब आइन वक्त पर ये दोरों मिलने वाले थे तभी किसी ने चामुंडेशवरी और परमेशवर की हत्या कर दी अलग अलग जगा पर इस तरह से हरिता एक रियल स्टोरी जजज साहब को सुनाने लगती है ये कहानी सुनने के बाद संतोश इस कहानी को नहीं मानता क्योंकि केस की कहानी में और हरिता की कहानी में बहुत सारा डिफरेंस है खर जब दूसरे दिन सुनवाई होती है तो जजज अपना फैसला सुनाने लगता है और जजज अजज को बाइज़त बरी कर देता है और इसी तरह उस CPI आफिसर सुमन के उपर कारवाई करने के लिए कहता है क्योंकि सुमन ने अजज़ पर फाल्स अलिगेशन्स लगाए थे और असली कातिल को पकड़ने के लिए जजज इस केस को दूसरे एजज़ को सौब देता है इस तरह से एक छोटी लॉयर एक बड़े लॉयर को उपर जीत हासिल करती है उसके बाद आज़य अपने होटल आता है जहां पर काफी सारे लोग आज़य को देखके बहुत खुश होते है और कुछ लोग आज़य से मौफी भी मांगने लगते है और उसी होटल में तीन बंदे बेटे हुए रहते है जो कुछ दिनों पहले ये तिनों चामुन्डेश्वरी के घर आये थे उससे जगड़ा कर रहे थे खैसके बाद आज़य जलज़य के पास जाता है जलज़य आज़य को देखके बहुत खुश होती है इस तरह से ये मूवी यहाँ पर दी एंड होती है तो मूवी कैसे लगी कमेंट करके बताना ज़रूर मिलते हैं गली वड़े में तब तक टेक केर बाबाई सीजी सून